Guys, welcome back in this video. नए शिक्षक आज से स्कूलों में पढ़ाएंगे। जी हाँ दोस्तों, एक बिग अपडेट के साथ उपस्थित हूँ। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देंगे, ऑल पर क्लिक कर देंगे ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सकेंगे। नए शिक्षक आज से स्कूलों में पढ़ाएंगे। जी हाँ दोस्तों, राज्य के विभिन्न स्कूलों में बुधवार से करीब एक लाख नए शिक्षक बच्चों को पढ़ाना शुरू करेंगे करेंगे। ये सभी शिक्षक bpsc की लिखित परीक्षा में सफल होकर आए हैं। विभाग का निर्देश था कि दिवाली और छठ की छुट्टी के बाद जब स्कूल खुलें तो यह शिक्षक अपनी सेवा दें। इसी के अनुरूप जिलों में कार्रवाई की गई है। जी हाँ, तो विभिन्न स्कूलों में लगभग एक लाख दस हजार नए शिक्षक आ चुके हैं और कहा जाए कि आज से यह अपनी पढ़ाई जो है, बच्चों की पढ़ाई शुरू करेंगे। shiksha vibhag द्वारा आवंटित स्कूलों में शिक्षकों ने योगदान दिया है। जिलों द्वारा एक लाख दस हजार नियुक्ति पत्र तैयार किए गए हैं, जिन्हें प्राप्त कर शिक्षक अपने स्कूल में योगदान इन्होंने किया है। सूचना के अनुसार करीब एक लाख शिक्षकों ने योगदान कर लिया है। इसकी विस्तृत रिपोर्ट विभाग ने जिलों से मांगी है। बिहार लोक सेवा आयोग से एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए थे। इनमें से एक लाख दस हजार ने ही औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त किया है। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि लगभग एक लाख बीस हजार शिक्षकों ने आ, कहा जाए कि परीक्षा दिया था, पास किया है, लेकिन अभी तक नियुक्ति पत्र लेने दस हजार ने ही औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त किया है। विभाग का जिलों को निर्देश था कि औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त करने वाले सभी शिक्षक इक्कीस नवंबर तक योगदान करा लें। कुल चयनित में प्राथमिक शिक्षक वन टू फाइव सत्तर हजार पाँच सौ पैंतालीस, माध्यमिक शिक्षक वर्ग नाइन टेंथ के लिए जो है छब्बीस हजार नवासी और उच्च माध्यमिक शिक्षक वर्ग इलेवेंथ ट्वेल्थ की संख्या जो है तेईस हजार सात सौ दो है। हालांकि मिल पाई है कि मंगलवार तक कुल कितने शिक्षकों ने योगदान कर लिया है। तो एक लाख दस हजार शिक्षकों ने स्कूलों में योगदान दिया है। एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए थे। वहीं अगर दूसरे अपडेट की बात की जाए तो अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने कहा, सिर्फ दैहिक उपस्थिति दर्ज न कराए अध्यापक, प्रतिदिन कम से कम छह कक्षा लेंगे माध्यमिक स्कूलों के शिक्षक। जी हाँ दोस्तों, अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने कहा, सिर्फ शारीरिक रूप से उप, उपस्थित नहीं होना है, बल्कि प्रतिदिन कम से कम छः कक्षा लेना होगा माध्यमिक स्कूलों के शिक्षक को। shiksha vibhag के अपर सचिव मुख्य केके पाठक ने शिक्षकों से कहा है कि वो स्कूलों में सिर्फ भौतिक दैहिक उपस्थिति दर्ज न कराएं, इससे बढ़कर स्कूलों में वो अपनी वास्तविक उपस्थिति दर्ज कराएं ताकि बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त हो सके और कमजोर बच्चे भी अपनी कक्षा के अनुरूप ज्ञान हासिल कर सके। इसको लेकर पाठक ने मंगलवार को सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखा है। जिलाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि एक दिसंबर से शुरू हो रहे मिशन दक्ष के अंतर्गत जल्द बैठकर बैठक बुलाकर के कार्रवाई प्रारंभ करें। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा सचिव के अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने शिक्षकों से कहा है कि वो स्कूलों में शिक्षक सिर्फ उपस्थिति दर्ज न करें बल्कि बच्चों को भी पढ़ाएं, अच्छे तरीके से पढ़ाएं और अपनी उपस्थिति दर्ज कराएं, ताकि बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त हो सके और कमज़ोर बच्चे भी अपनी कक्षा के अनुरूप ज्ञान हासिल कर सके और उनका भी भविष्य उज्जवल हो। सभी जिलाधिकारियों को भी पत्र लिख करके इस बा, इस बाबत जो है निर्देश दे दिया गया है। और दिसंबर में एक दिसंबर से शुरू हो रहा है मिशन दक्ष के अंतर्गत जल्द बैठक बुलाकर भी कार्रवाई करें। खाली बैठे रहते हैं। उन्होंने पत्र में कहा कि एक जुलाई से स्कूलों के निरीक्षण में यह बात सामने आई थी कि माध्यमिक स्कूलों में पर्याप्त संख्या में शिक्षक उपस्थित तो रहते हैं पर वह खाली बैठे रहते हैं। अध्यापन संबंधी कक्षाएं काफ़ी कम होती है, इसलिए स्कूलों को यह निर्देश दें कि शिक्षक प्रतिदिन कम से कम छः कक्षाएं लें। साथ ही मिशन दक्ष के तहत भी प्रारंभिक स्कूलों में जाकर पाँच पाँच बच्चों को बच्चों की जो है एक कक्षा लें। श्री पाठक ने यह भी कहा कि बिहार लोक सेवा आयोग ने नवनियुक्त शिक्षकों से shiksha vibhag को काफ़ी आशाएं हैं। नियोजित शिक्षक भी अब शीघ्र ही राज्यकर्मी होने जा रहे हैं, अतः इससे आशा की जाती है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बच्चों को देने में अपनी महती भूमिका निभाए। जी हाँ दोस्तों, कहा जाए कि साथ ही मिशन दक्ष के तहत भी प्रारंभिक स्कूलों में जाकर के पाँच पाँच बच्चों की एक कक्षा लेंगे शिक्षक। साथ ही साथ पाठक ने यह भी कहा कि बिहार लोक सेवा आयोग से नव नियुक्त शिक्षकों से shiksha vibhag को काफ़ी आशाएं हैं। नियोजित शिक्षक भी अब शीघ्र ही राजकर्मी बनने जा रहे हैं, अतः उनसे भी आशा की जाती है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बच्चों को देने में अपनी महती जो है भूमिका निभाएंगे। तो अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने कहा है कि विद्यालय में न सिर्फ उपस्थित होना है बल्कि प्रतिदिन कम से कम छः कक्षाएं भी माध्यमिक स्कूलों के शिक्षकों को लेना होगा। तो यह था महत्वपूर्ण अपडेट इस वीडियो में। ऐसे ही अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं, ऑल पर क्लिक कर सकते हैं ताकि सभी वीडियोज के लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सकें। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलेंगे, साथ ही साथ शेयर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।